जय Bharat everyone, this is Shivam Tiwari and you are watching Techno Gyani.
Like and subscribe us.
So आज हम डिस्कस करने वाले हैं बीस मिनट में कंप्लीट वेबसाइट। जी हाँ, आप बीस मिनट में कंप्लीट वेबसाइट बना सकते हैं। उसके लिए आपको नॉर्मली करना क्या है, झटाझट देखते हैं। तो फटाफट आपको करना क्या है, आपको गूगल क्रोम में जाकर के Xampp सर्वर डाउनलोड करना है एंड WordPress डाउनलोड करना है। ठीक है बच्चों, ये डाउनलोड करने की जो लिंक्स है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसके बाद बच्चों आपको क्या करना है, आपके डाउनलोड जहां पर भी ये Xampp सर्वर और WordPress डाउनलोड होगा आपको वहां पे जाना है। जैसे कि मेरे उसमें यहाँ पे आपको शो हो रहा है, इसको इंस्टॉल करना है एंड WordPress को भी आपको इंस्टॉल करना है। WordPress एक सेटअप नहीं है, आपको उसमें एप्लीकेशन फॉर्म नहीं मिलेगी। तो सबसे पहले आपको उसको अनजिप करना होगा। अनजिप करने के लिए आपको राइट क्लिक करना है यहाँ पे एंड एक्सट्रैक्ट here option पे जाकर के क्लिक करना है। जब भी आप इस फाइल को एक्सट्रैक्ट करेंगे तो आपको WordPress का इस तरह से फोल्डर मिलेगा, आप इसे इस तरह से चेक कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो ये जो फोल्डर मिलेगा आपको, मैं आपके सामने फिर से एक, एक बार एक्सट्रैक्ट करके शो कर रहा हूं, इसे डिलीट करके। ओके बच्चों, सो मैंने इसमें राइट क्लिक किया and then extract here. तो एक्सट्रैक्ट here process बहुत इजी है, अनजिप होने का प्रोसेस है एक तरीके से। तो जब भी ये एक्सट्रैक्शन की प्रोसेस कंप्लीट होगी तो आपको इस फोल्डर को कॉपी करना है। Then copy करने के बाद आपको सी ड्राइव पे जाकर के इसे पेस्ट करना है। तो सी ड्राइव में बच्चों कहाँ पे पेस्ट करना है मैं आपको शो करता हूं। ये मैंने कॉपी किया यहाँ से, ये मैंने यहां से कॉपी किया एंड then मैं सी ड्राइव पे जाऊंगा। जी सी ड्राइव पे मुझे Xampp मिलेगा। Xampp तभी आपको मिलेगा जब आप Xampp को सक्सेसफुली इंस्टॉल करेंगे।
Like and subscribe us.
इसे Install करने की जो प्रोसेस है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी शो किया है। तो आपको Xampp सर्वर पे इंस्टॉल करना है एंड then आपको Xampp पे क्लिक करने के बाद आपको एच टी डॉक्स में जाकर के क्लिक करना है एंड then यहाँ पे आपको अपना WordPress फाइल को पेस्ट करना है। फाइल को पेस्ट करने के बाद आप जिस नेम से वेबसाइट बनाना चाहते हैं आपको उस नेम से प्रोजेक्ट का नेम रख देना है। इससे क्या फायदा होगा, आपको इसे एक्सेस करने में जरा भी प्रॉब्लम नहीं जाएगी। तो सबसे पहले एक कंप्लीट कॉपी होने के बाद आपको इस फाइल का नाम दे देना है जिस नेम से आप प्रोजेक्ट बनाना वाले हैं। तो मैंने यहाँ पे इसका नाम दिया डेमो। ओके बच्चों, मैंने यहाँ पे इसका नाम दिया है डेमो। ठीक, सो ये डेमो हमारा WordPress जो फाइल था उसको हमने रीनेम कर दिया है। बच्चों इसके बाद क्या करना है, तो बच्चों अब यहाँ पे आपको क्या करना है, Xampp सर्वर पे आपको उसे स्टार्ट करके आपको अपाचे स्टार्ट करना होगा, then MySQL start करना होगा। Then इसके बाद आपको एडमिन ऑप्शन, ये जो एडमिन है MySQL का एडमिन, अपाचे का नहीं, MySQL का एडमिन में आपको क्लिक करना है। तो बच्चों यहाँ पे आपको P H P my admin show होगा। ठीक है बच्चों, तो मैं अब यहाँ पे एक न्यू डेटाबेस बनाने वाला हूं हमारी वेबसाइट के लिए। तो मैंने यहाँ पे एक न्यू ऑप्शन पे क्लिक किया है, ये न्यू ऑप्शन है, इस पे मैंने क्लिक किया है। आप चाहे तो यहाँ डाटाबेस पे भी क्लिक कर सकते हैं। Then मैं यहाँ पे दे रहा हूँ अपनी वेबसाइट के कुछ भी लाइक टेक्नो ज्ञानी में डेटाबेस का नेम दे दे रहा हूँ, या तो मैंने डेटाबेस का नाम दिया है टेक्नो ज्ञानी। Then यहाँ पे आपको कलेक्शन ऑप्शन पे जाकर के सिलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको कलेक्शन ऑप्शन आएगा, तो ये कलेक्शन आपको चूज करना है। Then create option पे जाकर के आपको क्लिक करना है। तो इससे आपका डेटाबेस तैयार हो जाएगा। तो बच्चों आपको केवल ये ध्यान रखना है कि आपके डेटाबेस का नाम जो है टेक्नो ज्ञानी है, ठीक है बच्चों। Then इसके बाद आपको याद होगा हमने यहाँ पे WordPress जो था उसको डेमो के नाम से एडिट कर दिया था। तो अब यहाँ पे हमें इस डेमो का एक्सेस करना होगा। तो इसके लिए हमें क्या लिखना होगा, लोकल होस्ट डैश डेमो, ठीक है बच्चों। तो ये हमारे WordPress के इंस्टॉलेशन की प्रोसेस है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको डेटाबेस बनाना है। तो डेटाबेस जो हमने बनाया वो किस नेम से बनाया, टेक्नो ज्ञानी के नाम से बनाया है। Then मैंने जिस नेम से प्रोजेक्ट फाइल बनाई थी, जिस फोल्डर बनाया हुआ था, सॉरी फाइल नहीं फोल्डर, तो फोल्डर का name local host dash folder name, then hit enter. तो आपको सबसे फर्स्ट विंडो होगी WordPress की। Then आपको, मैंने बाय डिफॉल्ट मेरी इंग्लिश है, आपकी जो भी लैंग्वेज होगी तो आप उसे चूज कर सकते हो। Then English language को मैं क्लिक करूंगा। Then इसके बाद let's go. And सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, यहाँ पे हमारे डेटाबेस का नेम लिखना है। तो डेटाबेस का नेम जो हमने दिया है वो दिया है टेक्नो ज्ञानी। ओके बच्चों, तो मैंने मैंने डेटाबेस का नेम क्या दिया था, देखिए टेक्नो ज्ञानी। Then techno ज्ञानी के बाद यूजर नेम देना है, तो यूजर नेम आपको देना है by default root and password आपको ब्लैंक छोड़ देना। ध्यान रखना है, तीन बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, डेटाबेस का नेम जो आप जिस नेम से आपने डेटाबेस बनाया है, यूजर नेम, यूजर नेम का नाम रूट है, एंड पासवर्ड आपको ब्लैंक छोड़ देना है, एंड then submit option पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से WordPress की प्रोसेस जो है, इंस्टॉलेशन प्रोसेस है, वो स्टार्ट हो जाएगी। And run the installation option को जाकर के क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपका साइट टाइटल पूछेगा, तो साइट टाइटल हमने दे दिया लाइक टेक्नो ज्ञानी डेमो, ठीक है बच्चों। यहाँ पे मैंने दे दिया site title techno Gyani demo and user name मैंने पास किया एडमिन, आप अपने हिसाब से कुछ भी यूजर नेम दे सकते हैं। Then password जो है मैं दे देता हूं demo at the rate one two three hash. तो यूजर नेम एंड पासवर्ड ये आप अपने हिसाब से रखना है। एंड किसी भी वेबसाइट की जान होती है यूजर नेम एंड पासवर्ड, आप अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। तो आपको यूजर नेम एंड पासवर्ड को अच्छे से मेमोराइज जो हो सके वो देना है। Then यहाँ पे आपको यूजर ईमेल आईडी देना है जिसके थ्रू ये पूरी वेबसाइट कंट्रोल होगी। Then आपको इंस्टॉल WordPress पे जाकर के क्लिक करना है। इस तरह से WordPress का इंस्टॉलेशन बहुत ही कम टाइम पे हो जाता है। मेनली यहाँ पे डेटाबेस बनाना है, तो डेटाबेस बनाने की प्रोसेस बहुत ज्यादा इजी है। मैं आपको फिर से एक्सप्लेन कर दे रहा हूं जब तक इंस्टॉलेशन प्रोसेस हो रही है। यहाँ पे आपको Xampp कंट्रोल पैनल ऑन करके जो यहाँ पे जैसे यहाँ पे स्टार्ट शो हो रहा है, यहाँ पे आपको स्टार्ट शो होंगे, आपको स्टार्ट ऑप्शन पे क्लिक करना है। Then इसके बाद एडमिन पेज पे जाकर के क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे एक विंडो शो होगा, कुछ ये वाला विंडो। Then यहाँ पे आपको न्यू ऑप्शन पे जाना है, न्यू डेटाबेस बनाना है एंड उसी डेटाबेस का नेम यहाँ पे पास करना है। सो, यहाँ पे हमारा सक्सेसफुली WordPress इंस्टॉल हो गया है। Then login option पे जाना है। लॉगिन ऑप्शन पे जाकर के हम अपने यूजर नेम एंड पासवर्ड को एंटर करेंगे। तो जैसा मेरा यूजर नेम था एडमिन एंड पासवर्ड जो था मेरा demo at the rate one two three hash, मैं आपको फिर से शो कर दे रहा हूं, देखिए ये वही पासवर्ड जो हमने इंटर किया था, अदर हमने यहाँ पे लॉग इन कर दिया। इस तरह से हमारा WordPress एक complete pre defined pre declare website का हम यूज कर सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपको यहाँ कर्सर लेके जाना है, then यहाँ पे राइट क्लिक करके न्यू टैब पे क्लिक करना है, तो आपका जो डिफॉल्ट वेबसाइट है कुछ इस तरह से शो होगा। हम इसे और भी खूबसूरत बनाएंगे अभी, बिल्कुल मुश्किल से दो मिनट और लगेगा। यहाँ पे आपको कहाँ जाना है, अपीयरेंस में। अपीयरेंस में आपको थीम्स ऑप्शन चूज करना है। थीम्स ऑप्शन में आपको डिफॉल्ट थीम शो हो रही होंगी, आप चाहे तो इसे डिलीट कर सकते हैं। डिलीट करने के लिए आपको उस पर क्लिक करना है, then आपको कॉर्नर पे डिलीट ऑप्शन शो होगा, आपको डिलीट ऑप्शन पे जाकर के क्लिक करना है। तो इस तरह से आप डिफॉल्ट थीम को डिलीट कर सकते हैं। Now add new option पे जाना है। ऐड न्यू ऑप्शन पे जाकर के आपको यहाँ पे जो थीम है उसे सर्च करना है। जो हमारी थीम्स है जो जिसमें हम वर्क करने वाले हैं वो है अस्त्रा। तो मैं यहाँ पे टाइप करूंगा Astra, A S T R A, and then Astra को जाकर के यहाँ पे इंस्टॉल करूंगा। ध्यान रखिए जो अस्त्रा है वो अपने आप में ही बहुत सारी वेबसाइट का कलेक्शन है, इसमें नंबर ऑफ वेबसाइट्स हैं, प्री डिफाइंड प्लगइन्स हैं, आपको केवल इसे इंस्टॉल करना है।
Like and subscribe us.
Then install करने के बाद दो से तीन मिनट में आपकी सारी वेबसाइट बनके कंप्लीट हो जाएगी। ये टोटली डिपेंड करता है आपकी इंटरनेट की स्पीड पर। ओके बच्चों, wait some time. Okay, so installation process complete हो चुकी है। इंस्टॉलेशन प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको इसे एक्टिवेट करना होगा। ठीक है बच्चों, एक्टिवेट बटन जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे हेडिंग पे ये देखिए, thank you for installing Astra, then यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे आपको क्लिक करना है। ठीक है बच्चों, जैसे ही आप गेट स्टार्टेड ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अस्त्रा से रिलेटेड जितने भी ऑप्शन है वो आपको यहाँ पे शो होना स्टार्ट हो जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पर आपको एडिटर होगा, जो थीम एडिटर है वो आपको शो होगा। इसे एक्टिवेट हो जाने दीजिए। एक्चुअली ये टोटली इंटरनेट की स्पीड पे बेस्ड है, यहाँ पे आपको इंटरनेट का कनेक्शन लगेगा। बाकी आपको किसी भी काम करने के लिए इंटरनेट का नहीं लगेगा, बट आपको प्लगइन इंस्टॉल करने के लिए एंड थीम इंस्टॉल करने के लिए आपको इंटरनेट का रिक्वायरमेंट रहेगा ही रहेगा। ठीक है बच्चों, तो ये हो गया आपका, जैसा कि मैंने बताया ये डिफरेंट डिफरेंट पेज बिल्डर है। हम जो प्रेफर करेंगे वो करेंगे एलिमेंटर, क्योंकि बिगिनर के लिए सबसे बेस्ट होता है। आपको नॉर्मल इसमें जाकर के क्लिक करना है, तो एलिमेंटर ऑप्शन को चूज करना है। तो अस्त्रा के अंदर एलिमेंटर पेज बिल्डर से रिलेटेड जितने भी पेजेस होंगे, जितने भी प्री डिफाइंड वेबसाइट्स होंगी, टेम्पलेट होंगे, डिजाइन होंगे, वो आपको यहाँ पे शो होने लग जाएंगे। देखिए बच्चों, ये धीरे धीरे लोड हो रहा है। Then load होने के बाद आप चाहे तो यहां से देखिए, यहाँ नंबर ऑफ ऑप्शन अवेलेबल है, फ्री, एजेंसी, आप किसी भी ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। बाय लर्न करने के लिए आपको फ्री ऑप्शन ही चूज करना है। ठीक है बच्चों, तो मैंने यहाँ पे एक Free Website है, ये ऑर्गेनिक स्टोर, इसको मैं चूज कर रहा हूं। Then मैंने इसमें क्लिक किया, तो क्लिक करने के बाद मुझे इस इसी इस पेज इस वेबसाइट को या इस थीम को इंस्टॉल करने के बाद मुझे होम, अबाउट एंड कॉन्टेक्ट ये तीन पेज शो होंगे। तो मैं इसे इसके लिए एक नॉर्मल क्या करूंगा, इंपोर्ट कंप्लीट साइट पे जाकर के क्लिक करूंगा। सो, इस तरह से एक कंप्लीट वेबसाइट आपकी लोकल वेबसाइट में आकर के इंपोर्ट हो जाएगी। ठीक है बच्चों, सो मैंने यहां इंपोर्ट ऑप्शन पे क्लिक कर दिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दो से दस मिनट का वेट करना है एंड ये टोटली डिपेंड करता है आपकी वेबसाइट की साइज पर और इंटरनेट की स्पीड पे। तो यहां से आपको दो से दस मिनट का वेट लगेगा एंड इसके बाद आपकी ई कॉमर्स वेबसाइट बन के तैयार हो जाएगी बिना किसी कोडिंग के। जी हाँ बच्चों, आपने एक भी कोडिंग अभी तक नहीं की, आपने देखा मैंने कहीं भी कोडिंग नहीं की है। आपको केवल स्टेप फॉलो करना है एंड स्टेप फॉलो करने के साथ साथ आपको सही गाइडलाइन फॉलो करना है। आपको सही गाइडलाइन फॉलो करने में जरा भी प्रॉब्लम है बच्चों तो प्लीज कमेंट बॉक्स में मेरे साथ बिल्कुल शेयर कीजिए, या आप वीडियो बनाकर भी मेरे साथ शेयर कर सकते हैं। मैं उस वीडियो को नेक्स्ट वीडियो में जरूर शेयर करूंगा।
Like and subscribe us.
तो प्लीज इस इंस्टॉलेशन प्रोसेस को कंप्लीट हो जाने दीजिए। तो बच्चों जिस तरह से जैसे ही आपका इंपोर्टेशन कंप्लीट होगा तो ये इस तरह से आपका वेबसाइट का आपको मैसेज शो होगा। तो यहाँ पे आपको जाकर के विजिट साइट पे क्लिक करना है एंड आप देख रहे होंगे यहाँ पे लोकल डैश डेमो ही है, कोई भी कुछ अलग नहीं है। एंड जैसे ही ये ये कंप्लीट होगा देखिएगा आपकी जो website है किस तरह से शो होगी।
Like and subscribe us.
जी हाँ, देखिए मैं आपको प्रीवियस डे शो कर रहा हूँ, ये पहले इस तरह से शो हो रही थी एंड then ये देखिए, तो एक कंप्लीट वेबसाइट आप मुश्किल से बीस मिनट में बना सकते हैं। ये आपकी कंप्लीट वेबसाइट है। कल हम देखेंगे इस वेबसाइट को किस तरह से हमको एडिट करना है और एडिट कर हम अपने किस तरह से इसको यूज में ले सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे आप चाहो तो यहाँ पे number of themes available है, आपको उसको Choose करना है।
Like and subscribe us.
Then choose करने के बाद उसे इंपोर्ट करना है एज पर your requirement. आप सिलेक्टेड थीम को चूज कर अपने हिसाब से वेबसाइट को बना सकते हैं। ओके बच्चों, उम्मीद करता हूं आपको पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए। Thank you so much, all the very best.